Hello friends, welcome to my channel trade with pride. आज हम लोग बात करेंगे इस वीडियो में कि अगले हफ्ता कैसा दिख रहा है मार्केट और मंडे के लिए इंटरडे भी देखेंगे कैसे कर सकते हैं हम लोग ट्रेडिंग। तो अभी चलते लेट ना करें, डायरेक्ट चलते चार्ट। पहले बात करते हैं BankNifty का। BankNifty जैसे वीकली क्लोजिंग दिया है उस हिसाब से तो नेक्स्ट वीक कुछ भी नहीं दिख रहा है, लाइक मतलब अभी पता चलेगा नेक्स्ट वीक कुछ भी नहीं, मतलब वो अभी कोई बायसनेस नहीं कि नेक्स्ट वीक बेरिश हो सकता है या फिर बुलिश हो सकता है, ऐसा हम लोग काम नहीं कर सकते। नेक्स्ट वीक हम लोग को प्योर प्राइस एक्शन के बेस पे काम करना पड़ेगा वीकली कैंडल के हिसाब से। फिर डेली देखते हैं, डेली में भी सेम दिख रहा है। तो अभी हम लोग थोड़ा सा इसको स्क्वीज़ करके, अ, वन आवर यानी कि सेवेंटी फाइव मिनट्स में देखते हैं, तो इसमें हम लोग को कुछ मिले, मिल सकता है कि हम नेक्स्ट वीक कैसा हो सकता है। तो वीकली के लिए हम लोग सेवेंटी फाइव मिनट्स का देख रहे हैं टाइम फ्रेम, और इसमें हम लोग देखने की कोशिश करेंगे कहाँ क्या हो सकता है, ठीक है। तो जैसे कि दिख रहा है ये वाला लेवल जो है अभी अराउंड लाइक ये वाला मतलब फोर्टी फाइव थाउजेंड आप पकड़ सकते हो, फोर्टी फाइव थाउजेंड, और ऊपर का जो है forty six thousand one hundred पकड़ सकते हो, ठीक है। ये वाला रेंज हो गया अभी, इस रेंज के जिस साइड तोड़ेगा मार्केट उस साइड जाएगा अभी नेक्स्ट वीक। तो अभी यहाँ पर फोर्टी फाइव सेवन हंड्रेड के आसपास क्लोजिंग हुआ है, क्लोजिंग एग्जैक्टली क्या हुआ है, हाँ सिक्स थर्टी फोर के आसपास ना, सिक्स थर्टी फोर के आसपास क्लोजिंग हुआ है। तो हम लोग को ये जो मतलब आपका फोर्टी सिक्स थाउजेंड वन हंड्रेड और फोर्टी फाइव थाउजेंड ये वाला रेंज है, तो ऐसा होना चाहिए अभी मार्केट के एक दिन जाके यहाँ पर होल्ड करें, देन जाए, देन ऊपर का हम लोग देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर होल्ड करें। ये हम लोग को सेकेंड हाफ मतलब नेक्स्ट वीक का सेकेंड हाफ मिलेगा। मान लो वेडनेसडे थर्सडे को एक्सपायरी के दिन या फिर थर्सडे के दिन मिल सकता है, ये मूव आ सकता है नीचे, इसके नीचे forty six, forty five thousand के नीचे और ऊपर फोर्टी सिक्स वन हंड्रेड के ऊपर, तो ये हम लोग का रेंज हो जाएगा। और अभी मतलब मान लो मंडे को ही जा रहा है तो आप बाय मत करो, क्योंकि ये यहाँ से इतना दूर तक ये ट्रैवल कर चुका होगा, देन यहाँ पर जाके ये थकेगा या फिर एक दिन होल्ड करके फिर जाए, तो ट्यूसडे वेडनेसडे को ही जाए, देन मैं ज़्यादा इसमें इंटरेस्टेड रहूँगा। एक मंडे के दिन जा रहा है देन मैं इंटरेस्टेड में नहीं रहूँगा, ठीक है। तो ये BankNifty का वीकली का दिख रहा है अभी कि इसके नीचे जाएगा, चाहे अभी इसके ऊपर जाने से कहाँ तक जा सकता है। मान लो ये वाला फोर्टी सिक्स वन हंड्रेड और फोर्टी फाइव थाउजेंड क्रॉस करने से, ये ग्यारह सौ पॉइंट का लेवल क्रॉस करने से ये वाला और बचेगा नहीं, तब ये वाला नहीं जाएगा, देन एटलीस्ट वो कम से कम आपका आठ सात सौ आठ सौ पॉइंट तक यहाँ तक एक मूव आना चाहिए, मतलब ये वाला जोन तक मूव आना चाहिए, forty four forty three two hundred तक का मूव आ जाना चाहिए। और हो सकता है कि एक दिन दो दिन में आ जाएगा वो, मान लो कि मान लो मंडे या ट्यूसडे को रहा, देन वेडनेसडे और थर्सडे ट्रेंडिंग हो सकता है, क्योंकि मार्केट बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग है। मतलब कल का आप देखो, अगर डेली कैंडल आप देखोगे, जस्ट इतना अगर मार्केट को अगर उठना ही था तो ये वाला करेक्शन देने की ज़रूरत ही नहीं था, है ना। तो ये देखिए फिर ये मतलब आपको अभी इंटरडे बेस पे ट्रेड करना पड़ेगा जैसा दिख रहा है। यहाँ पर भी देखो सेम ऐसा कैंडल बनाया, एक strong bearish candle, then next day फिर से इतना ग्रीन, उसको फॉलो थ्रू एक बार भी नहीं दे रहा है मार्केट। तो अभी नेक्स्ट टाइम ऐसा नहीं होगा कि फॉलो थ्रू नहीं होगा कि मार्केट ये सब दो तीन बार कर चुका है, तो नेक्स्ट टाइम होने से फॉलो थ्रू आएगा। अभी यहाँ पर भी सेम हुआ, यहाँ पर भी सेम हुआ, तो फॉलो थ्रू नहीं था, तो फॉलो थ्रू अभी नेक्स्ट टाइम आ जाना चाहिए एक बार। तो अभी हम लोग देखा इसको वीकली में भी कि अगर फोर्टी सिक्स वन हंड्रेड और फोर्टी फाइव थाउजेंड हम लोग का दो पॉइंट है, तो इसके ऊपर नीचे ही कुछ होगा। तो फिर हम लोग को मतलब मंडे को ऐसा कुछ खास ट्रेड नहीं दिख रहा है, मतलब डायरेक्शनल पूरा वीक नहीं देखेगा, इसके ऊपर नीचे ब्रेक करेगा तभी हम लोग डायरेक्शनल प्लान कर सकते हैं, इसके अलावा अभी प्लान नहीं कर सकते। इंट्राडे में देखते हैं, इंट्राडे में कुछ दिख रहा है तो इंट्राडे में देखो, इंट्राडे में एक चीज़ तो है कि इंट्राडे में अगर मान लो कल फ्लैट ओपन हुआ सिक्स थर्टी फोर या इसके आसपास ही कोई क्लोजिंग है, ठीक है, इट्स ओके. हाँ, तो मान लो कि कल फ्लैट ओपन हुआ, फ्लैट ओपन होके इसको क्रॉस किया, इस लेवल को फिर से क्रॉस, सात सौ को फिर से क्रॉस किया, सेवन हंड्रेड को, तो हम लोग को फोर्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास तक आ सकता है, ठीक है, फोर्टी सिक्स थाउजेंड लेवल तक हम लोग को आ सकता है अगर ये फ्लैट ओपन होके क्रॉस करता है। गलती से अगर ये इसके नीचे कहीं पर भी गैप डाउन, इतना गैप डाउन तो नहीं देगा, फिर भी बोल रहा हूँ, अगर मान लो इसके नीचे कहीं से भी गैप डाउन दे दिया, फिर चार सौ के आसपास गैप डाउन दे दिया इस लेवल में, इस लेवल में गैप डाउन दे दिया, तो इसको तोड़ा, देन फिर मतलब आपका पैनिक सिनेरियो आ जाएगा। मंडे आपका बहुत बड़ा गैप डाउन नहीं देना चाहिए, चाहे दो तीन सौ पॉइंट का हो, वो गैप डाउन नहीं देना चाहिए, तब ये चला जाएगा नीचे। और मंडे अगर फ्लैट होता है या फिर गैप अप होता है तो अभी के लिए जो चार्ट दिख रहा है उसके हिसाब से अगर बहुत बड़ा गैप अप होता है, इस लेवल के आसपास गैप अप हो जाता है, तब हो सकता है कि यहाँ से एक सेलिंग आ जाए, देन यहाँ तक आ जाए, देन यहाँ पर साइडवेज रहे। फ्लैट ओपन होने के बाद ही अगर तोड़ेगा तभी हम लोग को ये वाला ट्रेड मिलेगा। ऊपर अगर इत, ऐसा गैप अप देता है, मान लो एक सौ दो सौ पॉइंट का गैप अप देता है, हंड्रेड टू हंड्रेड पॉइंट्स का इस, इस लेवल में गैप अप देता है, देन हो सकता है यहाँ पर आके थोड़ा टाइम यहाँ पर स्पेंड करके देन सेकंड हाफ में ब्रेक करे, देन हम लोग को ये वाला टारगेट मिल सकता है। लेकिन अगर पहले ही गैप अप दे दिया तो हो सकता है थोड़ा नीचे आए, देन थोड़ा साइडवेज रह के देन लास्ट में यहाँ पर ही कहीं पर क्लोज करे, ऐसा भी हो सकता है। और अगर थोड़ा गैप डाउन दे देता है देन इसको तोड़ेगा तो हम लोग का अच्छा खासा मूव मिल सकता है, ये सब लेवल भी तब आ जाएगा, उस मंडे को ही आ जाएगा, लेकिन गैप डाउन नहीं देना चाहिए। और इसके नीचे अगर आ गया गैप डाउन देखिए, इसके नीचे क्लोज करना स्टार्ट कर दिया और मंडे को इसके नीचे क्लोज कर लेता है, तो फिर तो आप, आप लोगों को ट्रेंडिंग वाला मिलने का चांसेस हो जाएगा।
तो हम लोग सिनेरियो समझ चुके कि अगर फ्लैट ओपन हुआ तो क्या करना, अगर फ्लैट ओपन होता है तो क्या करना है, अगर फ्लैट ओपन होता है तो हम लोग को देखना है कि कौन सा रेंज पे ऊपर ब्रेक करने से हम लोग ट्रेड करना है, और अगर नीचे के लिए इस लेवल तक वेट करना है तो बहुत दूर है, इसलिए मैं कुछ नहीं बोल रहा हूँ कि अगर इसमें थोड़ा टाइम स्पेंड करके फिर गिरेगा तब जाके हो सकता है, या फिर अगर थोड़ा गैप डाउन दे देगा तब ये तब आपका ज़्यादा अच्छा होगा। अगर थोड़ा गैप डाउन दे देगा, 400 के आसपास गैप डाउन दे दिया, देन थोड़ा साइडवेज रह के देन इसको ब्रेक करता तब जाके आपका ये अच्छा होगा। और या हो सकता है बहुत बड़ा अगर गैप अप दे दिया इनकेस, तो हम लोग को ऊपर ढूंढना है कुछ एम पैटर्न टाइप का अगर मिलता है फाइव मिनट्स टाइम फ्रेम में तो हम लोग ट्रेड कर सकते हैं। बहुत बड़ा गैप अप होने से, स्लाइड गैप अप होने से हम लोग को यहाँ पर इस रेंज के आसपास ढूंढना होगा कि support ले रहा है क्या, support ले रहा है तो हम लोग तब बाइंग कर सकते हैं इस टारगेट के लिए, ठीक है। ये क्लियर हो गया पूरा BankNifty का। तो हम लोग Nifty देखते हैं, Nifty देखते हैं, Nifty वीकली में। Nifty देखो, Nifty मुझे पहले भी मैं बोला था Nifty इतना वीक नहीं दिख रहा है और अभी भी नहीं दिख रहा है। देखो इसका चार्ट देखने का नज़रिया सबका अलग होता है। अगर मैं आपको ऐसे दिखाऊं, अगर कोई मान लो कोई पोजिशनल ट्रेडर है, कोई बहुत बड़ा पोजिशनल ट्रेड करता है, मतलब उसका सात महीना आठ महीना का अगर उसका वो होता है, नज़रिया होता है, तो आप इसको देख लो, ये अभी भी उन लोगों के लिए साइडवेज मार्केट है। कैसे साइडवेज है मैं आपको दिखाता हूँ। ये उन लोगों के लिए अभी भी साइडवेज मार्केट कैसे हो गया, ये ये फ्लैग एंड पोल टाइप का उन लोगों के लिए पैटर्न बन गया। वो लोग अभी सोच रहे हैं कि इसके ब्रेकआउट में वो लोग और पोजीशन ऐड करेगा, ठीक है। ये पूरा फ्लैग, ऐसे फ्लैग है, ये पोल बन गया, तो उन लोगों के लिए फ्लैग एंड पोल टाइप का पैटर्न बन रहा है कि हाँ यहाँ पर और थोड़ा टाइम स्पेंड करके देन आ जाएगा। तो अभी मेनली ये वाला रेंज है twenty two thousand one hundred और twenty one thousand two hundred के आसपास, इतना बड़ा रेंज में इसको जब तोड़ेगा तभी एक मतलब आपका पोजिशनल बियरिश मार्केट में ट्रेंड आएगा, इसके पहले नहीं। मैं जस्ट नज़रिया बोल रहा हूँ कि देखने का, चार्ट देखने का नज़रिया उन लोगों का हो सकता है कि जो लोग बहुत लंबा ट्रेड करता हो पोजीशन, उन लोगों के लिए अभी भी ये बियरिश हुआ ही नहीं, तो वो लोग जब तक नहीं निकलेगा तब तक तो मार्केट में आपका वो बेरिश सेंटीमेंट नहीं आएगा ना। तो जब तक बड़े ट्रेडर नहीं निकले तब तक सेंटीमेंट ख़राब नहीं होगा। तो आपका देखो इसमें, लेकिन मुझे वही एक कॉशियस पॉइंट है कि इसमें वो वो नहीं, नहीं दिख रहा है, BankNifty में नहीं दिख रहा है। Nifty में तो वो वाला जो दिख रहा है आपको कि हाँ ये फ्लैग एंड पोल टाइप का दिख रहा है लॉन्ग टर्म में, कि हाँ फ्लैग एंड पोल टाइप का दिख रहा है, फ्लैग एंड पोल। हम्म तो अभी हम लोग देखते हैं Nifty में, Nifty में तो वीकली में कुछ ऐसा खास दिखाई नहीं पड़ रहा है। और अगर हम लोग डेली में तो देख चुके हैं, डेली में भी ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है। अभी देखते हैं इसको वीकली ब्रेकडाउन करने के लिए हम लोग 75 मिनट्स टाइम फ्रेम में जाते हैं, वीकली को ब्रेकडाउन करते हैं, कैसे कर सकते हैं हम लोग वीकली ट्रेड। तो सेम इसमें भी सेम है, इसमें भी आपका ये वाला जो रेंज है अभी के लिए, ये वाला रेंज अराउंड 600 650 के आसपास, 650 के आसपास नहीं टूटना चाहिए। और ऊपर का रेंज लेकिन बहुत दूर है अभी भी, हाँ 22,050। तो अभी ये वाला रेंज है हम लोग का वीकली का, जो आपको मैं BankNifty में बताया था, वो हज़ार पॉइंट का रेंज टाइप का, इसमें भी ए साढ़े चार सौ, चार सौ पॉइंट का एक रेंज है। तो इसको जब तक नहीं तोड़ेगा कोई मूवमेंट नहीं, तो इस ऐसा ही हो सकता है कि एक दिन गैप अप होके, आपको मैं वीकली का बता रहा हूँ, ऐसा होके जिगजैग करके क्लोज हो सकता है, ऐसा हो सकता है ऑप्शन सेलर का मार्केट हो जाए नेक्स्ट वीक, ऐसा हो सकता है। जब तक आपका ये लेवल नहीं टूटेगा, सिक्स फिफ्टी नहीं टूटेगा नीचे की तरफ और ऊपर की तरफ ये ट्वेंटी टू थाउजेंड फिफ्टी नहीं टूटेगा, तब तक कुछ नहीं होगा। अभी ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अभी ऐसा हो सकता है कि एक दो दिन जाने के बाद, वो तो हम लोग डेली market analysis में डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी के लिए आपके दिमाग में रख लो कि ये वाला रेंज है, ये वाला रेंज में आप लोग को देखना है। हाँ, तो ट्वेंटी टू थाउजेंड फिफ्टी और twenty one thousand six fifty, ये वाला रेंज जब तक नहीं तो आएगा वीकली में हम लोग को कुछ मूव नहीं मिल सकता। अभी इतना दूर भी नहीं है Nifty तो नीचे के ब्रेक करने के लिए, नीचे ब्रेक करने के लिए ज़्यादा दूर नहीं है। अभी Nifty चल रहा है सेवन एटी टू, हाँ तो ज़्यादा दूर नहीं है ब्रेक करने के लिए, और सिक्स फिफ्टी मतलब one thirty points it's okay. और ब्रेक कर, लेकिन ये ब्रेक ना करे तब तक आपको कुछ बेरिशनेस नहीं दिखना चाहिए मार्केट में, बेरिशनेस नहीं रखना चाहिए, ठीक है। और ऊपर की तरफ भी वो ट्वेंटी टू थाउजेंड फिफ्टी का लेवल है। तो अभी <clears throat> इंटरडे में देखते हैं, इंटरडे में क्या कर सकते हैं हम लोग। इंटरडे में हम लोग जब इस इसमें भी सेम है, जब तक ये वाला अभी इंटरडे में ये वाला नहीं टूटेगा, सेवन ट्वेंटी के आसपास, सेवन ट्वेंटी पकड़ लो, सेवन ट्वेंटी जब तक नहीं टूटेगा तब तक इंटरडे में बेरिश नहीं आना। और ऊपर ये वाला थोड़ा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि अगर ये वाला टूट गया ना, अभी आठ सौ बीस तीस चालीस ऐसा तीस लेवल टूट गया, तो हम लोग को एक मूव मिल सकता है हंड्रेड पॉइंट्स का, तो आराम से एक मूव मिल जाएगा यहाँ तक का। तो हम लोग को करना कैसे है, अगर मंडे को फ्लैट ओपन होता है, इस रेंज पे ओपन होता है, देन हम लोग को इस लेवल का ब्रेक करने का वेट करना है। देन यहाँ पर साइडवेज रहेगा, अगर इसको ब्रेक करता है देन हम लोग इसको परचेज कर सकते हैं और लाइक नाइन फोर्टी के आसपास के टारगेट के लिए, ठीक है। और अगर मान लो मार्केट थोड़ा गैप अप दे दिया, गैप अप देने से हो सकता है कि अगर यहाँ पर इस रेंज पे गैप अप दे दिया थोड़ा सा, या फिर इस रेंज पे गैप अप दे दिया, तो हो सकता है इस रेंज पे आके थोड़ा सा रह के देन ब्रेक करे, तब आप इसको बाय करना है, तब आपको यही टारगेट हो जाएगा। बहुत बड़ा गैप अप इस लेवल पे गैप अप दे दिया, तब आपको यहाँ पर ढूंढना है, अगर बहुत बड़ा गैप अप दे दिया इस लेवल पे तो आपको ढूंढना क्या है, तब आप यहाँ पर ढूंढना है आपको कोई बेरिश सिग्नल ढूंढना है, फाइव मिनट का ब्रेकआउट हो या कुछ भी हो, तब आपको यहाँ पर मिल सकता है। और आपका अच्छा खासा टारगेट इस लेवल तक आ सकता है, क्योंकि गैप फिल करने के लिए आ सकता है, गैप फिल के लिए आप टारगेट प्लान कर सकते हो अगर बहुत बड़ा गैप अप दे दिया तो। स्लाइड गैप अप, हल्का फुल्का गैप अप इसमें, तो यहाँ पर आके साइडवेज रेखे हो सकता है ऊपर की तरफ चला जाए। और गैप डाउन इसके नीचे देने से, सात सौ के नीचे, सात सौ बीस के नीचे गैप डाउन देने से, मतलब सिक्सटी पॉइंट्स का गैप डाउन देने से आपका सेंटीमेंट ख़राब हो जाएगा, तब आपका ये, ये लेवल तो टूटेगा टूटेगा और नीचे भी और दिख सकता है हम लोग को लेवल।
नीचे हाँ नीचे और दिख सकता है, नीचे इवन लाइक अराउंड 500 तक लेवल हम लोग को मिल सकता है। तो हम लोग को 520 530 इस लेवल तक आ सकता है अगर ये लेवल टूट गया तो। तो अगर थोड़ा गैप अप गैप डाउन दे दिया हल्का फुल्का, अगर फ्लैट ओपन होकर भी इस लेवल को तोड़ता है 720 को, तो हम लोग को ये वाला तो टूट जाएगा, फ्लो फ्लो में शायद टूटना चाहिए, देन हम लोग 560 570 इस, इस रेंज तक आ सकता है। और बहुत बड़ा गैप डाउन दे दिया तो ऑब्वियसली मार्केट सेंटीमेंट खराब ही हो जाएगा, और बहुत बड़ा गैप डाउन देने से ऐसे भी बेरिश है, हल्का फुल्का गैप डाउन या फिर फ्लैट होके भी ये लेवल टूटेगा तब आपका बेरिश बन जाएगा। तो Nifty भी क्लियर हो गया अभी। तो हम लोग मंडे को है हम लोग का फिर Nifty मिड कैप Nifty का एक्सपायरी, तो मिड कैप भी देखते हैं। मिड कैप में भी इंटरेस्टिंग है थोड़ा सा, लेकिन मिड कैप में इंटरेस्टिंग तो है, लेकिन मिड कैप को आपको थोड़ा अलग तरीके से ट्रेड करना होगा, क्योंकि मंडे को देखो अभी अगर ये वाला पॉइंट है, रेफरेंस पॉइंट है, बहुत दूर है यहाँ से ना, तो ये यहाँ तक अगर वेट करेंगे आधा चला ही जाएगा, क्योंकि हम लोग को एक्सपायरी ट्रेडिंग करना है। तो हम लोग सिंपल रखते हैं, मान लो मार्केट फ्लैट ओपन होता है, फ्लैट ओपन होने के बाद तब हम लोग थोड़ा सा अगर इस रेंज में ओपन होता है तो हम लोग थोड़ा सा बुलिश बायसनेस रखेंगे, देन थोड़ा वेट करेंगे कि मार्केट कौन सा साइड ब्रेकआउट दे रहा था। अगर बुलिश साइड में ब्रेकआउट दे रहा है तो हम लोग ट्रेड कर सकते हैं for the target of this level 840 इस, इस टाइप का टारगेट के लिए हम लोग ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। फ्लैट ओपन होने से अगर थोड़ा गैप डाउन दीजिए तो मार्केट थोड़ा सा ही सेंटीमेंट खराब हो जाएगा। अगर इस लेवल पे गैप डाउन दिया, इस लेवल पे गैप डाउन तब भी चलेगा, 720 के आसपास गैप डाउन दिया तब भी चलेगा, लेकिन सिक्स सेवन हंड्रेड इस, इस लेवल पे गैप डाउन दिया सिक्स एट्टी सेवन हंड्रेड, तब थोड़ा सा सेंटीमेंट खराब हो जाएगा। तब हम लोग को वेट इसका ही करना है। तब हम लोग का थोड़ा ऊपर भी हम लोग कर सकते हैं, सिक्स फिफ्टी के लेवल पे कर सकते हैं, सिक्सटी फिफ्टी ब्रेक किया देन हम लोग का ये लेवल तब नहीं रहेगा, तब नीचे चला जाएगा और 500 तक हम लोग का लेवल मिल सकता है, ठीक है। गैप डाउन के केस में, फ्लैट ओपन होने के केस में आपने बताया कि ऊपर की तरफ ट्राई करना देखने के लिए, हाँ नीचे ब्रेक करता है देन वो बाद में देखा जाएगा, प्राइस एक्शन सेकंड हाफ में होगा। मैं एकदम ओपनिंग के बात हूँ, सेकंड हाफ में क्या होगा, मान लो फ्लैट ओपन हुआ, यहाँ पर ही रेंज बनाया रहा, बनाता रहा बनाता रहा, देन 12 बजे के बाद बोले ये ब्रेक नीचे ब्रेक करता, तब नीचे का ट्रेड करो, तब ये और रुकेगा नहीं, तब यहाँ तक तो कम से कम आएगा, ठीक है। वो तो 12 बजे का ट्रेड है, सेकंड हाफ में ट्रेड है। फर्स्ट हाफ में कैसे करना है, फर्स्ट हाफ आपको सारा दिन कैसे ट्रेड करना है, मतलब वो बता रहा हूँ। अगर मान लो आपका बहुत बड़ा गैप अप होता है, इस रेंज पे गैप होता है, आपको यहाँ पर सेलिंग ढूंढना है कि 5 मिनट्स का सेलिंग या एम पैटर्न कुछ भी ढूंढना है, तब आपको सेलिंग करना है। थोड़ा बहुत गैप अप दिया, देन हो सकता है यहाँ पर आके फिर से बना के निकल जाए ऊपर, ठीक है। तो थोड़ा बहुत गैप अप फ्लैट में इस रेंज में ओपन होगा तो आपको कुछ नहीं करना है, तो कुछ नहीं होगा मतलब आपको बुलिश साइड में ट्रेड करने के लिए देखना है, नीचे के साइड नहीं देखना। नीचे के साइड कब तभी देखना है, यहाँ पर फ्लैट ओपन होने के बाद भी आपको वेट करना है कि अगर ये रेंज बना रहा है क्या, रेंज बना के सेकंड हाफ में उसको नीचे की तरफ काट रहा है तभी आपको करना है, लेकिन पूरा दिन रेंज में रहना पड़ेगा तब, ठीक है। और अगर फ्लैट गैप अप होता है तो आपको बता चुका हूँ, गैप अप होने से अगर इस लेवल पे गैप अप होता है देन आपको सेलिंग साइड ढूंढना है, तब फर्स्ट में 5 मिनट का ब्रेकआउट ब्रेकडाउन हो गया या फिर आपका एम पैटर्न हो गया, ये सब ढूंढना है। बहुत ही बड़ा गैप डाउन देने से आपका बेरिश ही रहेगा। फ्लैट ओपन होने से पहले हम लोग बुलिश ट्रेड देखना है, बुलिश की साइड ही देखना है, और क्योंकि बेरिश साइड बहुत दूर है तो उसको क्रॉस करने के बाद ही बेरिश होगा। तो हम लोग को बुलिश साइड देखना, बुलिश तो ये सामने ये सेवन फिफ्टी है तो इसको क्रॉस करेगा तो हम लोग को इस लेवल तक का टारगेट मिल सकता है आराम से, ठीक है। तो समझ में आया आपको कैसे ट्रेड करना है मंडे के लिए। और आई होप आपको वीडियो थोड़ा सा इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला है। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर फ्रेंड्स। अभी के लिए इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, शुक्रिया और आपका ख्याल।